V wash plus एक लिक्विड intimate wash है जो Private part को क्लीन करने और विजाइना के पीएच को नॉर्मल बनाए रखने के लिए यूज़ किया जाता है। इस वीडियो में v wash plus की प्राइस, उपयोग और यूज़ करने के तरीके के बारे में जानेंगे। सही और पूरी जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। V wash की छोटी से छोटी बोतल 20 ml की आती है और उसकी प्राइस अभी फोर्टी फाइव रुपीज़ है। 20 ml से लेकर 350 ml तक के पैक के वेरिएंट्स आपको मार्केट में इजीली मिल जाएंगे। इसका यूज़ जनरली महिलाओं के द्वारा किया जाता है क्योंकि महिलाओं में रिप्रोडक्टिव सिस्टम ओपन टाइप का होता है, जिससे विजाइनल इन्फेक्शंस होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। विजाइना का पीएच 3.5 से 4.5 के बीच होता है, जो कि एसिडिक होता है और विजाइना में पाए जाने वाले कुछ गुड बैक्टीरियाज के लिए सूटेबल होता है। लेकिन विजाइनल इन्फेक्शंस के कारण या फिर दूसरी हेल्थ इश्यूज़ के कारण विजाइना का पीएच कम या ज़्यादा हो सकता है, जिसकी वजह से विजाइनल पार्ट में खुजली होने लगती है, डिस्चार्ज आने लगता है, जलन हो सकती है, रेडनेस, इरिटेशन, बैड स्मेल और ड्राइनेस हो सकती है। V wash plus इन सभी प्रॉब्लम्स में रिलीफ देता है। V wash का पीएच 3.5 होता है और इसमें मेन इंग्रेडिएंट लैक्टिक एसिड 1.2% होता है। लैक्टिक एसिड के अलावा इसमें दूसरे कई तरह के इंग्रेडिएंट्स भी पाए जाते हैं। इसमें पैराबेन, एसएलएस और एसईएलएस नहीं होते हैं। लैक्टिक एसिड विजाइना के गुड बैक्टीरियाज की ग्रोथ को बढ़ाता है और हार्मफुल बैक्टीरियाज को बढ़ने से रोकता है। V wash का यूज़ डेली नहाते समय इंटीमेट एरिया को वॉश करने के लिए आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई विजाइनल डिस्कम्फर्ट है तो हर बार यूरिन जाने के बाद भी इसे आप यूज़ कर सकते हैं। अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स के बाद इन्फेक्शन से बचने के लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। पीरियड्स के दौरान सैनिटरी नैपकिन्स और गीलेपन की वजह से भी ईचिंग और इरिटेशंस होने लगती है, इसलिए आप पीरियड्स के समय और प्रेगनेंसी में भी डिस्कम्फर्ट से बचने के लिए इसका यूज़ इजीली कर सकते हैं। ये बिल्कुल सेफ़ है। V wash को यूज़ करना बहुत ही इजी है। V wash के कुछ ड्रॉप्स फिंगर या फिर हथेली पर लेकर इंटीमेट एरिया पर लगाकर आप इसे सोप की तरह यानी साबुन की तरह यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में पानी से इसको वॉश कर लें। ये ज़रूर ध्यान रखें कि इसे केवल बाहर वाले विजाइनल पार्ट पर ही अप्लाई करना है, इंटीमेट एरिया के अंदर इंसर्ट नहीं करना है, क्योंकि ये केवल एक्सटर्नल यूज़ के लिए है। V wash plus के बारे में ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और स्वास्थ्य और दवाइयों से संबंधित वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।